हेलो बच्चों, आईए हम अपने नए समध्याते हैं, इसमें आपको कहता है, calculate operating ratio in all cases, आपके पास तीन case हैं, ठीक है, तो सबसे पहली बात, ये ना आपको operating profits का ratio निकालना है, ठीक है, तो इसका simple सा एक concept मैंने कल आपको बताया था, याद होगा आपको, OP by में sales multiply हो जाएगा किस से, सो से, ठीक है, अब मुझे तो बस OP चाहिए, पहली बात, उसके बात sales चाहिए, ये case 1 है आपका, case 1 में आपके पास sales भी given है, operating profits भी given है, तो आपके लिए बिल्कुल असान हो जाएगा, OP 120, sales 6,00, multiply by ये, ठीक है जी, तो ये आपने पास आजाएगा, 20, बहुत असान है जी, पहला case आपका, तो कि दोनों चीज़े हमें चाहिए, दोनों ही आपके पास given है, next case देखिए, second आपका, sales given है, cost given है, operating expenses given है, मुझे तो OP चाहिए, OP निकालने के लिए मैंने आपको एक concept बताया था, ध्यान होगा आपको, OP is equal to, GP जो होता है न, GP, GP में से आपको operating expenses को गटाना है, and operating income को जोड़ना है, अब क्या इस sum में आप देखो, आपके पास operating income है कहीं भी, नहीं है, तो खाली इससे भी कापका काम चल जाएगा, अब GP आपके पास हैं यापे, operating expense तो चलो मान लिया 20 है, GP है, नहीं है, तो इसका मतलब पहले आपको GP निकालना बढ़ेगा, GP कैसे निकलता है, वो भी आप जानते हूं, sales minus cost, आपके पास sales भी गीवन है, आपके पास cost भी गीवन है, तो GP आपका आगया बच्चो, 1 lakh, ठीके, अब GP आपका 1 lakh है, operating expense 20 है, तो OP आपके पास भी गीवन है, 80,000, ठीके, तो OP रेशो आपको निकालना है, OP भाई में sales 5 lakh, multiply हो जाएगा इससे, तो यह आपका बच्चो आजएगा, काटने भी 16, असान है जी बिल्कुल, यहाँ पे आपको दोनों गीवन थे, यहाँ पे आपको OP निकालना है, OP निकालने के लिए GP minus operating expenses, expense तो गीवन है, लेकिन GP आपको निकालना बढ़े गया, sales minus cost, ठीके जी, अब आजओ आपके 3rd case में, 3rd case में क्या कहता है, यहाँ पे आपके पास operating expenses है, तो OP निकालने के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, OP के लिए बच्चों आपको GP में से operating expenses को गटाना पड़ेगा, अब operating expense आपके पास 70 है, GP आपके पास है नि, बट आप यह रेको GP आप कैसे निकाल सकते हो, कहता है, GP 25 है sales का, sales कितनी है, 10 lakh, तो 10 lakh का 25 कितना आजएगा बच्चों, 2 lakh 50,000, तो operating profits आपके पास OP जो होते हैं वो आगे, 180, OP, buy में sales, 10 lakh, multiply by यह, तो यह कट होगा बच्चों, यह आपका आजएगा जी, 18, ठीक है बच्चों, यह तीनों केस आपके सामने complete हो गई,